रुझान वाली जगहों में आपका स्वागत है। डॉट आज हम आपको गुजरात के पाटन में रानी-की-वाव, रानी की बावड़ी। भारत में बावड़ियों को लंबे समय से एक विशिष्ट प्रकार की जल भंडारण प्रणाली के रूप में मान्यता दी गई है। पानी को स्टोर करने के लिए उतरते कदमों के क्रम के साथ कुओं का पानी। अक्सर यह माना जाता है कि वाव में पानी जादुई है, क्योंकि यह वहां पाई जाने वाली जड़ी बूटियों की बदौलत लोगों को ठीक करता है। सरस्वती नदी के तट पर रानी-की-वाव ग्यारहवीं शताब्दी ईस्वी में एक शासक के स्मारक के रूप में बनाया गया था। बावड़ी एक अद्वितीय प्रकार का भूमिगत जल संसाधन और भंडारण प्रणाली है जिसका उपयोग भारतीय उपमहाद्वीप पर तीसरी सहस्राब्दी ईसा पूर्व से किया गया है। वे समय के साथ रेतीली मिट्टी में एक साधारण गड्ढे से कला और वास्तुकला के जटिल बहुमंजिला कार्यों तक आगे बढ़े। rani ki-वाव का निर्माण बावड़ी निर्माण और मारू गुर्जरा स्थापत्य शैली के शिखर पर किया गया था, जो इस जटिल तकनीक की महारत के साथ साथ विस्तार और अनुपात में जबरदस्त सुंदरता का प्रदर्शन करता है। यह उच्च कलात्मक गुणवत्ता के मूर्तिकला पैनलों के साथ सीढ़ियों के साथ स्तरों में विभाजित है। पाँच सौ से अधिक प्रमुख मूर्तियां और एक हज़ार से अधिक छोटी मूर्तियां धार्मिक, पौराणिक और धर्मनिरपेक्ष कल्पनाओं को जोड़ती हैं, जो अक्सर साहित्यिक कार्यों को संदर्भित करती हैं और पानी की पवित्रता को उजागर करने वाले एक उल्टे मंदिर के रूप में डिजाइन किए गए हैं। सात मंजिला इस संरचना की लंबाई चौंसठ मीटर, चौड़ाई बीस मीटर और गहराई अट्ठाईस मीटर है। इसे दुनिया में महान शिल्प कौशल और वास्तुकला के सर्वश्रेष्ठ और सबसे प्रतिष्ठित उदाहरणों में से एक माना जाता है। मारू गुर्जर शिल्पकारों द्वारा प्रदर्शित स्थापत्य शैली है। चालुक्य वंश की रानी उदयमती ने एक हज़ार तिरसठ में अपने पति भीमदेव प्रथम के सम्मान में बावड़ी का निर्माण किया था। नरवराह खंगारा की बेटी उदयमती ने जैन भिक्षु मेरुतुंगा की तेरह सौ चार रचना के अनुसार पाटन में इस बावड़ी का निर्माण किया था। उसी संरचना के अनुसार बावड़ी को एक हज़ार तिरसठ में चालू किया गया था और बीस साल बाद पूरा किया गया था। केवल शाफ्ट और कुछ खंभे दिखाई दे रहे थे जब पुरातत्वविद हेनरी कुसेंस और जेम्स बर्गेस ने अठारह सौ नब्बे के दशक में इसका दौरा किया था, जब यह पूरी तरह से गाद के नीचे दब गया था।
उन्नीस सौ चालीस के दशक में बावड़ी को फिर से खोजा गया और उन्नीस सौ अस्सी के दशक में भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण द्वारा पुनर्निर्मित किया गया। दो हज़ार चौदह से बावड़ी को यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थल के रूप में नामित किया गया है। बावड़ी को उल्टे मंदिर के रूप में बनाया गया है। यह उस युग की उत्कृष्ट शिल्प कौशल और अद्वितीय मारू गुर्जर स्थापत्य शैली को प्रदर्शित करता है और इसमें माउंट आबू में विमलवसाही मंदिर और मोढेरा में सूर्य मंदिर के समान मूर्तियां हैं। हाल ही में पेश किए गए लवेंडर एक सौ रुपये के नोट में यह बावड़ी है जिसने अचानक इस एक बार अज्ञात साइट पर ध्यान आकर्षित किया है। रानी की बावड़ी के रूप में भी जाना जाता है। rani-की-वाव यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थल के रूप में घोषित होने वाली एकमात्र बावड़ी है। इसे दो हज़ार सोलह के भारतीय स्वच्छता सम्मेलन में भारत में सबसे स्वच्छ प्रतिष्ठित स्थान से भी सम्मानित किया गया था। आशा है आपको वीडियो देखकर अच्छा लगा होगा। लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। हमारे सभी वीडियो देखते रहें।